नमस्कार मैं बलजी धाका फिनेकल कोजिंग सेंटर से आप सभी का स्वागत करता हूं और अब हम करते हैं पेपर कोड़ 980 यह प्रिविश येर्स एससे सीजेल टायर वन 2017 से लेड़िट वेपर है और इसका लेवल है वो एजी तू मोडरेट है आपको 20 मिंट 25 मैक्सिमम उसम सारे के सारे question correct करने हैं क्यों कि टायर वन है वो speed और accuracy का होता है बहुत जादा knowledge नहीं चाहिए होता है उसकी question जादा नहीं आते what least number must be subtracted from 518 so that the sum is completely divisible by 13 इसमें से हम क्या माइनस करें कि 13 से डिवाइड हो जाए तो सीधा भाग देंगे इसमें से ग्यारा माइनस कर दूँ तो इसमें से वाग हो जाए question यह था कि इसमें से क्या माइनस करें कि वह completely 13 से भाग हो जाए तो हम लोग 11 माइनस करेंगे कम से कम तो भाग हो जाएगा अगला question है A और B किसी काम को दोनों मिलकर 12 दिन में करते हैं A करता है उसकाम को 20 दिन में और अकेला काम करें तब तो बताओ B उसकाम को अकेला कितने दिन में कर देगा A और B किसी काम करते हैं 12 दिन में और A करता है उसको 20 दिनमान लोग, टोटल काम 60 unit है, तो A और B कितना टाम लेंगे, 5 unit, और A कितना टाम लेगा, 60 पर टेम 20, 3 unit, इसका मतलब B लेगा, 2 unit, B कितना, एक दिन में कितना करेगा, 2 unit, और A और पर ब करें, 5 unit, ये 3 unit करें, 2 unit करेंगा, तो 60 unit काम करने के लिए, कितना समय लगेगा, 30 दिन दख समय लगेगा, अगला कोश्चन है, 53, What is the area of a regular hexagon of side 9 cm, hexagon का क्या formula होता है, root 3 by 4 A square, और 6 side है, तो 6 से गुना करेंगे इसको, और ये फर्मूला था उपर, और side है 9, 9 into 9 into 6, तो कितना हो जाएगा, 2 से cancel हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा फिरे, 243 root 3 divided by 2, 243 root 3 divided by 2 C का answer होगा, अगला कोश्चन करते हैं, If one side is offered free on purchase of four side, 4 side अगर वो खरीदता है, तो 1 free दी जाती है, What is the effective discount on E cert, मतलब 5 cert पे, 1 cert discount है, 5 cert है, 1 discount है, कितने percent discount है, 20% discount है, अगला कोश्चन है, ratio present ages of P and Q is 7 is to 9, P और Q का जो age का ratio है, वो 7 अग्स है, ये 9 अग्स है, 10 साल, 10 साल पहले, मतलब दोनों में अगर मैं 10-10 माइनिस कर दूँ, तो ratio है 5 अग्स अग्स है, ये कोश्चन है, कोश्चन क्या है, कि अगर उनका ratio है age का, उसमें से अगर 10-10 साल माइनिस करें, तो एक्स अग्स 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 है, तो बताओ क्यों की present age है, क्या होगी, तो ये कितना वस्ता है, 49 x 70 और 45 x माइनिस 50, तो कितना है, चार x 20 के बार आप एक्स के जो 5, तो हमें बताना है क्यों की age, 5 निम 45, आनतर क्या होगा B, 20 इसका अग्स अग्स हो जाएग, 45 साल वर्तमान में उसकी age है, अगला कॉश्चन है, average marks of 40 students in an examination was 34, it was later found that, the marks of one student had been wrongly entered as 62 instead of 26, what is the correct average, क्या है, 26 की बजाए 62 है इंटर हुआ, तो कितना का difference हुआ, 12 में 6 गया, 5 में इस दो गया, 36 का difference हुआ, आप बोल सकते हैं, 44 student है, 46 student, 36 बटे में 40, तो पर average कितना difference हाया, पर average difference हाया, 9 बटे, तस मतलब 0.9, 0.9 है कम होनी चाहिए, अगर 34 की average है, तो कितने होनी चाहिए, 33.1 की average होनी चाहिए, आउनसर हो जाएगा, अगला question है, इस whole seller sells a good, तो ए रिटेलर, at a profit of 5%, and the retailer sells to a customer, at a profit of 10%, इस customer pays 2,000 रुपीज, what had it cost the whole seller, और आउनसर क्या है, थोड़ा fraction में इसा है, 100 रुपीज अगर पहले CP था, इसका whole seller का, 5% profit मतलब, 105 रुपे में किसको बेच रहा है, वो रिटेलर को, रिटेलर को बेच रहा है, और रिटेलर 10% के profit रहे, 10% कितना हुआ, यह उजाएगा 10 रुपे 15 पैसे, तो 115 रुपे 50 पैसे में, किसको बेच रहा है, केस्टमर को बेच रहा है, हमें बताना है कि, इसका CP क्या होगा, तो इसका मतलब, 100 रुपे में 115.50, मतलब, कि 115 रुपे 50 पैसे, अगर केस्टमर पैसे कर रहा है, तो CP कितना हुआ, whole seller का 101 है तो 100 रुपे में इतना, और 2000 है तो कितना होगा, तो इसकी जगा, decimal की जगा में यह लगा जेता हूँ, यहां पे, 5,10, 5,10, और 5,15, और 5,5, दो दूनी 4, 4,000 यहां पे और यह, इसको मैं अगर 231 से भाग दू, क्योंकि यह fraction में है, लेकिन यह जरूर देख लो, वो fraction में difference काफी है, तो कितना हुआ, यह एक से तला जाएगा, 231, 10 में से गए 9, 9 में से 3 गए 6 है, 3 में से 2 होगए 1, और 0, कितने में से लाएगा, 7 से 7 है, 7, 7 की 7, 7, 4, 2, 16, इसका वालना सत्रा सो के रेंज में होना, यह 17 इस रेंज में A की है, तो आनसर क्या हुआ, यह इसका अनसर हो जाएगा, फूरा calculate करने की ज़रूरत नहीं, when a number is increased by 69, it becomes 103 percentage of itself, what is the number, कोई number है, x और 69 increase होता है, तो यह कितना बन जाता है, 1.03x, 1.03x, मतलब 103% बन जाता है, तो यह इस साइड लाइन कितना हो जाएगा, 0.03x is equal to 69, या 3 बटे में 100 भी कर सकता हूँ मैं, तो कितना हो जाता है, 23, 29 होता है, x के वेल्यू कितनी हो जाएगी, 2300, x के वेल्यू हो जाएगी, 2300, आंसर क्या हुआ, C, अगला question है, a boat goes a certain distance at 40 km per hour, and comes back at the same distance at 44 km per hour, what is the average speed for the total journey, total journey की average speed क्या है, तो देखो मान लो, 120 और 40, 120 में total distance ले लेता हूँ, दोनों का LCM ले लिए या AC संख्या ले लिए, जो दोनों से भाग हो जाए, 40 km गतिस जाता है, कितना से में लगा, 3 गंटे, 24 km गतिसे कितना से में लगा, 24 में 125 गंटे, तो 120 जाना और 120 आना कितना हूँ है, total, 240, और कितने गंटे लगे, 5 अगतिना, 8, discount average speed कितनी है, 30 की average speed वे आनसर क्या हूँ दी, आप ऐसे भी कर सकते हैं, 2AB और A plus B, ये भी formula यूज़ कर सकते हैं, ये भी formula यूज़ करना चाहिए तो, मनला 2 into 24 into 40, और बटे में 40 plus 24, वरना total distance divided by total time, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, अगला question है, is sum, total simple interest of 5408, the rate of 12.5% per year in 4 years, what is the sum, जखो 4 साल में कितना हुआ, 12.5 को में 4 से गुना, पचास तरफे, इसका हुआ 100 रुपे पचास रुपे ब्याज बनता है 4 साल में, हमें बताने है sum, तो को, 50 रुपे ब्याज है, तो sum कितना है 100, एक है तो 100 बटे 50, और ये इतना है 5400, तो कितना हुआ, समंदूनी 108, 10,800 रुपे principle हो जाएगा, बीस का answer होगा, अगला question है, 2 बटे में 3, 6 x बटे में 5, minus 1, 1 by 4, plus 1 by 3, is equal to 9 x by 5, ये question दिया होगा है, तो कितना हुआएगा, 3 दूनी इच्छ है, तो ये हुआएगा, 4 x by 5, minus, अब कितना हुआएगा यहाँपे, ये हुआएगा, 2 by 3 into 1 by 4 करेंगे हम लोग है, तो 1 by 6 होगा, minus में, plus 1 by 3, is equal to 9 x by 5, ये हाँएगा, इसको मैं इसाइड ले जाँँ, तो क्या होजाएगा, 5 x by 5, इसको इसाइड ले जाँँगा, मतलब, x की value आजाएगा, और ये कितना होजाएगी, इसका मैं 6 से आँपे कर जूँँ, और ये होजाएगा 2, तो 1 by 6 से इसका answer होजाएगा, x की value आज़र क्या होगा, अगला question है, a3 plus b3 is equal to 3, 4, 1, a, b is equal to 30, what is the value of a plus b, a plus b हैं में, इसकी value बताने हैं, तो क्या कर सकते हैं, देखो, a plus b की power 3, a3 plus b3, plus 3, a, b, a plus b, ये formula होता है, ये formula होता है, और a plus b, ये कितना दिया है, 341, plus में 3ab, 90 हो जाएगा, और a plus b, और इस side क्या है, a plus b की power 3, अब हम ये option से भी रख सकते हैं, 11 है, तो अगर मैं, a plus b की power 11 रख सकते हैं, तो 11 into 11, into 11, कितना हो जाएगा, 11 का cube, 1331, plus 3 is equal to, 341, 9 into 11, तो ये हो जाएगा, 990, और 341, तो इस काम से भी ये satisfy हो रहा है, 1331 हो रहा है, तो 133 वी हो रहा है, हमने option से put कर दी, आपे value, और answer कितना है, या D इसकाना से हो जाएगा, आगला question है, sum of a fraction, and size is reciprocal, is 31 by 6, what is the fraction, तो एक्स अगरमान लोगा फ्रेक्शन है, reciprocal है, 1 by x, और इसका तीन गुणा, मतला हो कि, 3 by x is equal to 31 by 3, इस तरह question को option से करना से, वरना quadratic equation बन जाएगा, जो काफी लंबी होगी, अगर मैं 2 by 9, put करता हूँ, तो 2, कितना हो जाएगा, 2 by 9, plus 3, और 2 by 9, तो ये कितना हो जाएगा, 9, 37 बटे में 2, ये पहले ही जादा हो रहा है, 31 by 6, मतलब 5 से पहले ही जादा हो रहा है, अगर मैं put करता हूँ, 9 by 4, 9 by 4 plus 3, 9 by 4, ये कितना हो जाएगा, 4, 12 बटे में, ये कितना है, ये कम है, 5 से कम बन रहा है, तो मैं 9 by 2 करूँ हूँआ, 9 by 2 plus 3, 9 by 2, ये कितना हो जाएगा, ये बन सकता है, क्योंकि 9 by 2 plus 2 by 3, 6, और 37, 27 और 31 by 6, क्या हूँआज क्या हूँआ, C इसका न सकता हो जाएगा, अगरा क्वेशन है, What is the sum of the first 13 terms of a arithmetic progression, if the 5th term is 1, and 8th term is minus 17, 5th term कौन सी है, A plus 4D है, वो है 1, 5th term कितना है, 1, 8th term, A plus 7D, वो कितना है, minus 7D, तो क्या है, इसका देखिए, minus का plus हो जाएगा है, यहां पर, तो 3D minus का, और 17 plus 1, 18, D की वेल्यू कितना ही, minus 6, D की वेल्यू माइनस 6 हो गई, minus 6 into 4, minus 24, A की वेल्यू कितना हो जाएगी, 25, A की वेल्यू कितना हो जाएगी, 25, हमें बताना है, 13th ट्रम का सम बताना है, तो 13 ट्रम क्या होगी, पहले हम वो देख लेते, क्यों हमारे फर्स ट्रम आ गई है, 13 ट्रम पहले देख लेते क्या है, 13 ट्रम का, A plus 12D, एक इतना है, 25 और 12 इंटू माइनिस 6, तो 25 माइनिस 72 कितना हो जाएगा, 12 में से 5 का साथ, और 6 में से 2 का साथ, माइनिस 47 हो जाएगा, हमें पहली ट्रम आ गई और आखरी ट्रम आ गई, तो पहली ट्रम और आखरी ट्रम, 25 माइनिस 47, पहली टरम प्लस आखरी टरम, last टरम, divided by 2, यह क्या average आ जा जाता है और 13 से गुना करेंगे, 13 से multiply करेंगे, तो क्या जाएगा, sum जाएगा, average को 13 से multiply कर देंगे, sum जाएगा, तो कितना हुआ, यह 22 हुआ, 22, बटे में 21, 11 हुआ, 11 into 13 कितना हुआ, यह minus का था, यह हो जाएगा 143 minus में, तो minus 11 into 13, 143 minus, आगला question है, what is the reflection of the point, minus 4, 3 in the line, यह है, x is equal to minus 2, x is equal to minus 2 कहां पे है, इस side होगा, यह 1 लिजिए, यह minus 2 हो जाएगा, इस line, इस में हमें बताना है, और किसका reflection point बताना है, यह x और यह y है, तो यह x कहां पे है, 3 और 4, यहां पे इस side में, और y है यहां पे, तो minus 4 और 3, यह है, इसका reflection point इसमें कहां पे पड़ेगा, तो इसके पिछे इतनी दूरी पे पड़ेगा, अगर यह 2 है, तो इसकी भी यहां पे, यह होगी, जितनी यह है, इतनी यह होगी, तो इसका मतलब, यह y तो 3 रहेगा, और x क्या होगा, x यहां से, यह के बीच की दूरी अगर 2 है, तो यह 2 यह होगी, तो इसका मतलब 0 पे पड़ेगा, तो 0 और 3 इसका answer हो जाए, x 0 है, y 3, अगला question है, point A, divide segment bc in the ratio 5 is to 1, यह segment है, b और c, और point A है, point A, यह 5 is to 1 में divide रहेगा, coordinates of b are 6, और minus 4 है, मतलब x1 और y1, coordinates of c है, वो है 0 और 8, 0 और 8, मतलब x2 और y2, हमें बतारना है, a के coordinates के, इसकी x और y value बताना है, तो क्या formula होता है, यह formula होगा, m x2, n x2, divide by m plus n, यह x के value आजाएगी, और m y2 plus n y1, और m plus n is equal to y, यह y के value आजाएगी, y coordinate के आजाएगी, तो देखिए m, m कितना है, यह m है, और यह n है, यह formula हमने लिख दिया यहाँ पर, अब देखिए 5, x2 कितना है, 0, तो यह 5 into 0, और n कितना है, n है 1, और x1 कितना है, 6, divide by m plus n, m plus n, 5 plus 1, 6, x is equal to, वो आजाएगा, अब कितना आजाएगा, यह तो 0 जाएगा, यह तो 0 जाएगा, 6, but m सा 1 आजाएगा, तो x की value तो ओगी 1, अब देख लेते हैं, y की value, इसका मतला option से नहीं कर पाएगे, क्योंकि b b हो सकता है, और db हो सकता है, तो यहाँ पर कितना है, m की value, 5, y, 2 की value कितने है, 8, और n की value कितने है, 1, यह 1 है, और y, 1 की value कितने है, minus 4, divided by, m plus n, 5 plus 6, 28, 45, 46, 47 में से 4 गए, 36, 37 by 6, मतलब 6 आजाएगा, 6 आजाएगा, 6 आजाएगा, और यह किसका आएगा, यह आजाएगा, यह आजाएगा, फलसका, 1 और 6, 1 और 6 किसके, d इसका आजाएगा, अगला question है, what is the slope of line parallel to the line passing through the points 3 and minus 4 and 2, minus 2 and 5, हमें slope ज्याद करना है, और यह line parallel है, perpendicular तो negative reciprocal slope होता है, और parallel same होता है, तो क्या formula होता है, m is equal to y2 minus y1, और x2 minus x1, यह x1 और यह y1, यह x2 और यह y2, यह कितना हो जाएगा, देखिए, 5, minus, और minus क्या हो जाएगा, पलस हो जाएगा, 4, और x2 कितना है, x2 है, minus 2, और minus में है, x1, यह है 3, तो 5 तर चार 9, और minus में 5, 9 बटे में 5 और यह minus का, 9 बटे में 5, minus का, 6 इसकानस हो जाएगा, अगर यह हम पे होता, perpendicular, perpendicular line का, slope क्या होगा, तो यह 5 बटे 9, और minus का हो जाएगा, पलस, 5 बटे 9 आनसर होता, लेकिन अभी पूचा है, यह parallel वाला, अगला question है, X, Y, Z is similar to P, Q, Y, X, Y, Z है, यह similar है, किसके P, Q, R के similar है, ratio of the parameter, X, Y, Z का parameter, parameter of P, Q, R है, इसका ratio 4, 9 गया होगा है, जो parameter का ratio होता है, वो corresponding side का ratio के बराबर होता है, और जो area होता है, वो side of square के बराबर होता है, यह side के बराबर होता है, यह क्या P, Q 27 है, तो हमें बताना है, इसकी value क्या होगी, मतलब, X, Y की value क्या होगी, तो कितरा 9, 37, और 3, 12, X के value 12 हो जाएगी, आनसर का होगा, B, What is the value of 445 कितना होता है, 1, 1 by 3, cosecant 60, C, cosecant 60 कितना होता है, जो root 3 by 2 होता है, इसका उल्टा होता है, तो 2 by root 3 हो जाएगा, अगर मैं 3 root 3, यह alisum ले ले लेता हूँ, यहां पर 3 root 3 हो जाएगा, और उपर हो जाएगा 2, क्योंकि इस root में कोई answer नहीं है, अगर मैं इसको rationalize कर देता हूँ, और root 3 उपर से, और root 3 जीचे से गुना कर देता हूँ, तो क्या हो जाएगा? 3 और 39 तो यह जाएगा, और यह क्या हो जाएगा? इसकी गुना होगी, 3 और 39 यहां पर हो जाएगा, और 2 root 3, देखो इस लुप में है क्या उन्टर? आगला कोश्चन है दी ए एफ इस राइट एंगल है और कहां पे एफ है वो 45 है और हमें बताना है आगला कोश्चन है 4theta is equal to, यह 21 by 20 है, 4theta क्या होता है, यह बटे में यह, और अगर यह 20 है, 21 होगा है, यह 29 होगा पाई था, अगर स्ट्रिप्लेट यहां से भी अंदादा लगा सकते हैं, secant theta कितना होगा, secant होता है, तो 39 by 21, 29 by 21, यह इसका अंसर हो जाएगा, अगला question है, वो है data interpretations related, a survey was conducted to find what is a genre of movies people like the most, 1200 people answered the survey, pie charts was the result of that survey, number in the pie charts are the percentage, 15 percentage of people did not like any movies at all, study the diagram and answer the following question, 12% लोगों का survey किया गया, 15% ने, कोई भी लाइक नी किया, बाकिये ने, 15, 35, यह 35 है, और historical वाली C है, यह है, historical वाली है, वो 6% है, drama वाली E है, वो है, 11%, इस तरह से action वाली B है, वो तीन परसेंट तो कितनी है, 25%, और fiction है, दी वो कितनी है 5% और रोमांस है वो 3% इस तरह से दिया हुआ है और रोमांस F है वो 10% दिया हुआ है तो कितना हुआ आप देखो 25 और 15 ये 60 हुआ और 11,34,16,30,35 तो ये टोटल हुआ 85 और 85 और 15 ये जन्हों कोई लाइक नहीं किया तो अब देखते हैं which two general movie were the like list सबसे कम किसको पसंद किया गया तो सबसे कम पसंद किया गया 3% और 6% और 5% और फिक्शन और रोमांस को फिक्शन और रोमांस को तो इसका मतलब A इसका अनसर हो जाएगा अगला question है how many surveyed said they liked historical movie historical movie कौन सी है ये ये कितने परसंट है 6% तो 1200 का 6% कितना हुआ 126 बहतर सीज का अनसर हो जाएगा 72 लोगों ने बोला कि इस्टोरिकल movie पसंद करते हैं how many more people surveyed like drama movies than those who like romance movie drama movie कितनी है 11% और romance movie कितनी है 3% इसका आठ परसंट का defense हुआ 8% कितना हुआ 128% हुआ 96 96 लोगों ने ज्यादा पसंद किया drama movie को अगला question है question number 75 24% who were mailed the survey questionnaire answered the survey the survey questionnaire were mailed to how many people 1200 लोगों ने ज्वाब दिया और 24% लोग है 1200 मतलब कि 1200 बटे में 24 into 100 total देखा जाए तो कितना हुआ 5000 लोग चे 5000 का 24% कितना हुआ 1200 लोगों ने ज्वाब दिया तो अनतर क्या हुआ यह इसका अनतर हुआ जाएगा इस तरह 70 total है 25 question किये हैं thank you very much for watching this जाग सिर्पा